Hello friends, good morning, welcome back to our channel. प्रणाम, नमस्ते, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी लोग? होप सो कि सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज की व्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही है शाम के साढ़े चार बजे से। तो फ्रेंड्स, आजकल ना मैं सुबह मॉर्निंग में काम बहुत ज़्यादा हो रहा है। आजकल बच्चों की स्कूल भी खुल गई है और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि अभी बहुत सारे इनविटेशन है, ऋषि का बर्थडे आने वाला है। तो सुबह ना मैं ब्लॉग स्टार्ट नहीं कर पा रही हूँ किसी रीज़न वश। और मम्मी लोग एक दिन के लिए ही आए थे, यहाँ चले गए हैं। तो मैं ना मम्मी लोगों को गए हुए यहाँ से तीन चार दिन हो गए और मैं तीन चार दिन से ब्लॉग नहीं बना पाई हूँ। तीन मतलब जो ब्लॉग आपको आ रहे हैं, आए थे अभी तक, वो ब्लॉग मैंने पहले ही बना चुकी थी। तो फ्रेंड्स, मम्मी आई थी तो ये वाला सूट लेके आई थी। ये देखिए, ये वाला, पता नहीं कलर वहाँ पे थोड़ा सा हल्का लग रहा है, लेकिन ये है आसमानी कलर है, पता नहीं कौन सा कलर बोलते होंगे इसको। तो ये इसका दुपट्टा है, ये देखिए, ये इसका दुपट्टा है। और सूट ये ना ऑर्गेंजा में है, ऑर्गेंजा है इसका दुपट्टे का कपड़ा और सूट का कपड़ा भी ऑर्गेंजा ही है। ये देखिए, और इस तरह की ये बॉर्डर है नीचे वाइट कलर की। और फ्रेंड्स, इसके अंदर ना ये लाइनिंग का कपड़ा और बॉटम का कपड़ा भी दे रखा है। तो इस तरह के सूटों में ना गर्मी बहुत लगती है। इनर वाले सूट जो होते हैं ना, इनको मैं बहुत कम पहनती हूँ, उनमें गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। तो मैं सोच रही थी कि अभी बहुत ज़्यादा महंगी सिलाई हो रखी है, तो मैं सोच रही थी अगर टाइम लगेगा तो ये सूट मैं खुद ही सिल लूँगी। तो नेगी जी तो बोल रहे थे कि बाहर सिलवा लो, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि मैं खुद ही सिल लूँगी इसको। तो देखती हूँ अभी। अस्तर वाली सूट I think मैंने कभी सिली नहीं है, या सिली होगी पता नहीं, शादी से पहले सिली होगी, शादी के बाद सिली नहीं, क्योंकि मुझे अस्तर वाले सूट पसंद ही नहीं आते। लेकिन इस सूट का कलर देखिए बहुत ही प्यारा है, चुन्नी भी बहुत प्यारी है। लेकिन फ्रेंड्स, ये सूट ना मैं मम्मी के लिए सिल रही थी, तो मम्मी ने बोला कि ये कलर ना मेरे लिए अच्छा नहीं है, ये घर में ना जल्दी गंदा हो जाएगा और मुझे ना ये लाइट कलर अच्छे भी नहीं लगते, मम्मी ने कहा। तो मुझे ये वाला कलर अच्छा लग रहा है। ये देखिए, मुझे इस तरह के लाइट कलर तो मुझे भी नहीं पसंद है, लेकिन इस तरह का ये पिंक हो गया, आसमानी हो गया, मुझे अच्छे लगते हैं। तो देखती हूँ अभी मैं इसे खुद सिलती हूँ या सिलवाने देती हूँ। मैं सोच रही हूँ सिलूँगी तो भी, और अगर सिलवाने दूंगी तो भी कि मैं इसको अफगानी सलवार में बनवाऊंगी, क्योंकि अफगानी सलवार में क्या होता है कि बाहर पहन रहे हो जब तक ठीक है, घर में भी पहन रहे हो तो कंफर्टेबल होता है। तो ये देखिए अभी ना यहाँ से फ्रंट कैमरे से इसका ना कलर थोड़ा अजीब सा आ रहा है। मैं आपको बैक कैमरे से अच्छे से दिखाती हूँ कि ये कैसी है सूट, और फिर आप लोग मुझे सजेस्ट करना कि इसमें मुझे क्या बनाना चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये सेम कलर आ रहा है मोबाइल में। तो ये इसका नीचे बॉर्डर है और ये इसका कुर्ती का कपड़ा है, और इसके अंदर ही देखिए इसमें ये बॉटम का कपड़ा और इनर का कपड़ा दे रखा है। और ये इसका दुपट्टा है, ये देखिए ये इसका दुपट्टा है। तो कैसे है सू, सूट आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मेरे को ना एक दो वीडियो में आ, पहले भी आया था ये कमेंट और अभी भी आया है एक दो दिन पहले कि आपकी जो शादी है लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है। तो फ्रेंड्स मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में तो अभी आप लोगों को नहीं बता सकती, फैमिली थोड़ी सी बड़ी हो जाए और ये वाला चैनल मेरा अभी मोनेटाइज नहीं हुआ, ये चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो ज़रूर मैं आप लोगों के लिए अपनी लव स्टोरी का आ, अपनी लव स्टोरी लेके आऊँगी। फ़िलहाल मैं आप लोगों के लिए इतना बता देती हूँ कि मेरी जो शादी है वो लव मैरिज है, लेकिन लव के जैसे है नहीं, ना तो अरेंज मैरिज कहा जा सकता है ना लव मैरिज कहा जा सकता है, लेकिन लव मैरिज ही सोच के चलिए आप, क्योंकि आ, पसंद हम दोनों ने ही एक दूसरे को किया था पहले, लेकिन मिलना जुलना नहीं हुआ था। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों के साथ जैसे ही मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा आप लोगों के साथ अपनी लव स्टोरी ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि एक बार हमारी लव स्टोरी ऐसी है कि आपको सिर्फ तुम मूवी अगर आप लोगों ने देख रखी होगी, या जीना सिर्फ मेरे लिए तेरे लिए <laughs> क्या है मुझे ढंग से नाम भी नहीं पता उसका, तो उसकी जैसे हमारी लव स्टोरी है। तो जब भी मैं सुनाऊंगी आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। और ये चीज़ मुझे नेगी जी ने आज से दो महीने पहले बोली भी थी कि क्यों ना आप हम अपनी, मतलब हम तो नहीं बोला था क्योंकि नेगी जी को बहुत शर्म आती है, तो क्योंकि वीडियो बहुत कम बनाते हैं जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन नेगी जी ने मेरे को बोला था कि आप अपनी लव स्टोरी शेयर करिए। तो मैं सोच रही हूँ कि मेरा चैनल मोनो हो जाए, उसके बाद मैं अकेली नहीं, हम दोनों बैठ के, क्योंकि नेगी जी को बहुत कम टाइम मिलता है घर पे ऐसे फ्री रहने का कि जैसे हम वीडियो बना सके, लेकिन मैं टाइम निकालूंगी और पार्ट वाइज आप लोगों के लिए अपनी लव स्टोरी लेके आऊँगी। आप लोगों को यकीनन बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत अच्छी लगेगी आपको, और है भी सुनने में भी बहुत इंटरेस्टिंग है। मुझे मतलब किसी भी इंसान को बिलीव नहीं होगा कि किसी के साथ ऐसा भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आप जल्दी से मेरी फैमिली बढ़ाइए और मेरी वीडियो को फुल वॉच करा करिए ताकि मेरा जल्दी से मोनेटाइज हो जाए। फिर मैं आप लोगों के साथ अपनी पूरी लव स्टोरी नहीं, पूरी लाइफ की जर्नी शेयर करूँगी कि हमारी शादी कैसे हुई, हमारी सगाई कैसे हुई, और फिर मैं अपने ससुराल आई, फिर ससुराल से किराए पे भी गई, फिर अभी मैंने जो मकान ले रखा है, ये अभी हमारा खुद का मकान नहीं है, लोन पे ले रखा है, ये कैसे लिया, सब कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बस थोड़ा सा आप लोग साथ और सपोर्ट बना दीजिएगा, फिर मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। अभी भी मेरी वैसे तो कोशिश रहती है अच्छी वीडियो लाने की। तो फ्रेंड्स, मैं इन बातों को यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगी और ये सूट मैं कैसे बनाऊँ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल तो मैंने सोचा है अफगानी बनाने का, बट आप लोग भी सजेस्ट करिएगा।
फिर आया परदेसी फिर आया तू, फिर आया परदेसी फिर आया तू, फिर आया परदेसी फिर आया तू, फिर आया परदेसी फिर आया तू। पर्वतों की ठंडी हवाएं सांसों में बस जाएं, हाय रे सांसों में बस जाएं। वादियों में फूल खिले जो खुशबू ये महकाए, हाय रे खुशबू ये महकाए। झर झर झरने गीत सुनाए, उत्तराखंड की बात बताए, ओ परदेसी लौट के आना, मुल्क ये मेरा तुझको बुलाए। फिर आया परदेसी फिर आया तू, फिर आया परदेसी फिर आया तू, फिर आया परदेसी फिर आया तू, फिर आया परदेसी फिर आया तू।
तो फ्रेंड्स, ये है शाम का टाइम और यहाँ पे मैं डिनर की तैयारी कर रही हूँ। सब्जी रखी है मैंने और आटा भी लगा लिया है मैंने। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना बस मैं तैयारी कर लूँगी, उसके बाद हम पियेंगे चाय। यहाँ पे मैं ऋषि के लिए दूध बना रही हूँ और अपने लिए चाय बना रही हूँ और साथ में मैं चिप्स वगैरह फ्राई कर रही हूँ। नेगी जी ऑफिस से आ चुके हैं, नेगी जी कर रहे हैं पूजा। तो फ्रेंड्स ना मैं कद्दू की सब्ज़ी बना रही हूँ आज। कद्दू की सब्ज़ी मुझे ज़्यादातर ना पसंद आती है तो मैं बना लेती हूँ, और कद्दू की सब्ज़ी ना ऋषि भी खा लेता है, इसलिए तो आप लोग भी आ जाइए चाय पीने के लिए। शाम की कभी कभी बनाती हूँ शाम की चाय, मतलब इस टाइम की, क्योंकि नेगी जी ज़्यादातर चाय पसंद नहीं करते हैं। तो कभी अगर ऑफिस में नहीं पीते हैं वो, तो मैं घर पे बना लेती हूँ कि साथ में चाय पीने का मज़ा ही कुछ अलग रहता है। तो ये देखिए साबूदाने के चिप्स मैंने तले हैं और कुछ चिप्स मैंने अपने बनाए हुए भी तल रखे हैं। साबूदाने के चिप्स ना मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं, ये एक तो ऑयल बहुत ज़्यादा पीते हैं। Hello friends, welcome back to our channel. प्रणाम, नमस्ते, जय माता दी। गुड इवनिंग। अभी शाम का टाइम हो रहा है और हम जा रहे हैं मार्केट। ऋषि का बर्थडे है इक्कीस अप्रैल को और पता नहीं आप लोगों को ये वीडियो इक्कीस अप्रैल से पहले मिले या बाद में मिले। ऋषि के लिए ना आ, वैसे तो मैंने उसे पूछा था, वो बोल रहा था मम्मी मुझे अभी किसी भी चीज़ की नीड नहीं है, लेकिन मैं सोच रही थी कि छोटे छोटे गिफ्ट बना के ले आती हूँ, उसकी स्टडी की चीज़ें ले आऊँगी और उनका अलग अलग गिफ्ट बना दूँगी। तो वैसे मैं उसको अब इस बार ना वो देने वाली थी, ट्रॉली वाला बैग देने वाली थी, लेकिन नेगी जी मना कर रहे हैं कि अभी क्या करना, जब ट्रैवलिंग के लिए कहीं जाने का होगा तब लेके आ जाएंगे। मैं सोच रही थी उसके लिए छोटा सा लेके आती हूँ, मतलब छोटा सा नहीं जिसमें मतलब कभी एक आदमी जैसे ट्रैवल करता है, जैसे कभी नेगी जी ऑफिस के काम से जाते हैं या मुझे और ऋषि को कभी जाना होता है तो हम छोटा सा बैग वो लेके चले जाएँ। लेकिन नेगी जी ने बोला कि नहीं अभी नहीं, क्या करते हैं इसको बाद में ला लेंगे। अभी उसको आ, फिफ्थ में गया वो, तो फिफ्थ में से ना पेन से लिखना अलाउड होता है, तो उसको पेन की कलेक्शन करने का बहुत शौक है। मैंने बहुत सारे दिए भी हैं उसे, और मैंने एक पूरा डब्बा भी मंगाया था पेन का जिसमें पचास पेन थी, लेकिन पता नहीं ऑनलाइन ऑर्डर किया था, फिर वो पसंद नहीं आया हमको, तो वो कर दिया हमने, वो रिटर्न कर दिया। तो मैंने सोचा इधर ही छोटे मोटे बहुत सारे गिफ्ट देख लूँगी तो वही उसको दे दूँगी, क्योंकि कपड़े तो हम उसके लिए पहले ही ले आए और हर बार उसे कपड़े ही देते, तो इस बार कुछ यूनिक करेंगे। तो इसीलिए जा रहे कि देखते हैं क्या क्या मिलता है। और ऋषि जा रखा है खेलने के लिए, तो उसको नहीं लेके जा रहे हैं आज। आज हम जा रहे हैं नेगी जी और मैं। तो चलिए बने रहे आप और देखते रहे कि क्या क्या होता है, कहाँ कहाँ जाते हैं हम। तो फ्रेंड्स हम निकल रहे हैं मार्केट के लिए और आज हम जा रहे हैं देखिए बाइक से। और बारिश का मौसम हो रखा है, पाँच बज रही है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आठ बज गई है, अंधेरा सा हो गया है मौसम। तो चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं आपको। तो फ्रेंड्स अब हम गाड़ी से ही जा रहे हैं क्योंकि बहुत ही अंधेरा हो गया मौसम, कभी भी बारिश आ सकती है। तो नेगी जी ने बोला चलो गाड़ी लेके चलते हैं, मैंने भी कहा चलो ठीक है, लोग बोलेंगे हमेशा गाड़ी से जाते हैं और बारिश वाले दिन बाइक से जा रहे हैं।
साफ हो गया।
साफ हो गया ना,
क्या करना अब?
छोड़ो चलो गाड़ी से ही, अब क्या गाड़ी से ही चलो, अब बार बार अंदर बाहर ही करते रहोगे ना।
हाँ। तो तू ही
ना ना मैं तो बोल रही हूँ कि मौसम साफ हो गया है।
नहीं आती बारिश में।
हाँ वैसे आजकल कहाँ आती, पर आजकल मौसम ऐसा ही हो रहा, क्या पता आ भी जाए।
तो जैसे ये अभी खत्म हो जाएगा तो फिर इसका क्या करेंगे?
कार्टेज मिल जाएंगे अलग से, कार्टेज भी मिल जाती है अगर आप रिफिल करना चाहो तो उससे डाल दो।
अच्छा मिल जाती। हाँ, तो इनकी बॉटल ले लो और वो।
इंजेक्शन जो आता है ना, सीरीज आती है, सीरीज से डाल दो।
हाँ समझ इंश्योरेंस। हाँ।
बॉक्स भी है।
आ जाओ। बस। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इतनी सारी शॉपिंग करके आई। ये है, ये है, ये है और ये है, और जो मेन गिफ्ट है वो इसमें है। ये देखिए, ये दो गिफ्ट है मेन। ये देखने में छोटे लग रहे हैं लेकिन है बहुत बड़े। ये देखिए, ये मैं पैक करवा के लाई हूँ। ये देखने में छोटे हैं लेकिन है बहुत बड़े बड़े, मतलब खुशी जो मिलेगी उसे इनको देख के बहुत बड़ी मिलेगी। और ये ये तो और भी बड़ा है। ये देखिए, ऐसे ही पैक करवा रखे हैं। तो ये है रेसी के बर्थडे का इंतज़ाम हमारे तरफ से, और बाकी तो अभी होता रहेगा, दो दिन बचे हैं। तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं मार्केट से। ये देखिए इतनी सारी शॉपिंग है। ये है रेसी के बर्थडे की तैयारी और ये मेन गिफ्ट है, ये देखिए। तो वो फिफ्थ में गया है तो इस चीज़ की उसे नीड भी है और ये चीज़ उसे इतनी ज़्यादा पसंद है आजकल कि क्या कहना। तो यही मैं लेके आई हूँ अलग अलग उसमें, और और भी बहुत सारे गिफ्ट हैं उसके लिए। ये सारे गिफ्ट उसी के हैं, तो दिखाते हैं आपको, आज नहीं रेसी के बर्थडे के दिन। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं चेंज वेंज कर लेती हूँ, रात काफ़ी हो गया, फिर खाना वाना बनाऊँगी। और आज ना यहाँ मौसम ऐसा हो रखा है कि कभी बारिश जैसा हो जा रहा है, कभी बारिश की बूंदें गिरने लग जा रही, कभी एकदम धूप आ जा रही है। तो मार्केट जाते टाइम भी हमने दो तीन बार कभी बाइक ले गए, फिर गाड़ी ले गए, फिर बाइक ले गए, फिर गाड़ी ले गए बाहर, और आखिर में बाइक में ही गए क्योंकि रेसी रहा घर पे ही। और ये सब रेसी के लिए सरप्राइज़ है, उसे नहीं पता कि क्या आया है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं चेंज कर लेती हूँ और फिर मिलती हूँ आपको। तो फ्रेंड्स नेगी जी करने लगे हैं पूजा और मैं चेंज करके बैठ गई हूँ। और आज है मेरे देवर देवरानी की एनिवर्सरी, तो हम जा रखे थे शॉपिंग करने, तो हम लेके आए थे समोसे की रेसी घर में है। चलो हमने कुछ खाया पिया है नहीं, मैंने कहा चलिए समोसे लेके चलते हैं और घर पे चाय बनाएंगे और घर में गर्मा गर्म समोसे खाएंगे। लेकिन मेरी देवर देवरानी की है एनिवर्सरी, तो वहाँ से भी समोसे और रसमलाई आई है। तो अब मैं सोच रही हूँ वहाँ से भी समोसे आए हैं, हम भी समोसे लेके आए हैं। तो अब एक एक दो दो समोसे खाएंगे तो फिर खाना खाने का किसी का मन नहीं होगा। फिर उसके बाद रसमलाई भी है। तो नेगी जी बोल रहे हैं अभी ठहर के थोड़ा चाय बनाते हैं, दूध बनाते हैं और फिर समोसे ही खाते हैं। आज खाना इसकी पूजा कर रहे हैं। तो चलिए हम टिक्का लगा लेते हैं, फिर मिलती हूँ आपको।
फिर आया परदेसी फिर आया तुम, फिर आया परदेसी फिर आया तुम, फिर आया परदेसी फिर आया तुम, फिर आया परदेसी फिर आया तुम। पर्वतों की ठंडी हवाएं सांसों में बस जाएं, हाय रे सांसों में बस जाएं।
आज तो समोसे ही समोसे हो गए और ये है रसमलाई। तो आज हम डिनर में यही लेंगे, रसमलाई और समोसा, चाय और दूध। यहाँ मेरी चल रही है, ऋषि का दूध बन के रेडी हो गया है और इधर बन रही है हमारी चाय। तो ये देखिए आज दो दो तीन दो दो समोसे खाने पड़ेंगे, तीन।
तो चलिए जी कर लेते हैं आज डिनर में समोसा पार्टी। आप लोग भी आ जाइए समोसा खाने के लिए फ्रेंड्स। तो मेरी चाय भी बन के रेडी हो गई है और यहाँ पे किचन में मेरी मदद करवा रहे हैं नेगी जी, यानी ये चाय की जो छन्नी है ना उससे पकड़ने में कर रहे हैं। नेगी जी को किचन का काम कुछ भी नहीं आता, किचन का काम यानी ज़ीरो। चलिए कोई बात नहीं है, वो तो आ, हर कोई हर चीज़ में परफेक्ट नहीं होता है। किचन के काम के लिए मैं हूँ और नेगी जी बाहर का संभाल ले, बस उतना ही काफ़ी है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम कर लेते हैं डिनर और आप लोग भी आ जाइए, साथ ही करते हैं इस ब्लॉग का एंड। तो चलिए फ्रेंड्स बाय बाय, जय माता दी। कल फिर से मिलूंगी आपको एक नए ब्लॉग के साथ। बाय बाय, जय माता दी।
फूले बुरुशी फूलिए गे बहार, फूले बुरुशी फूलिए गे बहार।